इसमें आपको जो रेडिटर है काफी बड़ा सारा रेडिटर दिया है जिससे कि आगे से प्रयाप मात्रा में हवा जाती है और इंजन जो है बैटर कूलेंट की सिस्टम के साथ आपको 780 kg की हाईडोलिक लिफ्टिंग कैपसेटी आपको आपको पीटियो मिलती है सिक्स प्ला के साथ में और कंपनी फिटेड इसमें आपको हिच मिल जाता है एड़ेस्टेबल थ्री लिंकेज के साथ में इसमें आपको ओटोमेटिकली हाईडोलिक लिफ्टिंग लिफ्टिंग कैपसेटी आपको वहीं हम इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इसको जो आडोलिक डेफ्ट एंड ड्राफ्ट कंटोर बार मिल जाता है और बीच में इसमें रिफ्लेक्टर मिल जाता है और फंडर में साइड में हैलोजन हेडलाइट आपको मिलती है रात में वर्क करने के लिए और फंडर में आपको ब्रेक और पार्किंग इंडिकेटर का आपको हम बात करते हैं इस टैक्टर के टायर की तो इसमें जो टायर है इस टैक्टर के आगे के जो टायर है वो आपको 5-2-14 के टायर मिलने वाले हैं और पीछे के जो टायर है वो आपको 8-18 के टायर मिल जाते हैं और यह आपको गुडियर के मिलने वाले हैं तो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अमजद और आप देख रहे हैं एग्रो टेक हम जिस टेक्टर का फूल डिटेल डिवू कर रहे हैं वो 717 स्वराज का टेक्टर है जो की 15 HP का ये टेक्टर आता है और इसमें आपको 300 इंजन डेटेड आर्पियम पर ये वर्क करता है इसमें आपको साइड सिफ्टिंग गेर मिलते हैं जो की 6 आगे के लिए और 3 पीछे के लिए आपको मिल जाते हैं प्लेट्फोर्म की बात करें तो काफी बड़ा सारा प्लेट्फोर्म है जिससे आप स्मूथ ड्राइव कर सक करते हैं ये ट्रेक्टर काफी मजबूत और टिकाउओ है वहीं अगर हम बात करें सकष्ट के क्लीनर की तो इसमें आपको थिरी स्टेज ऑइल बात विद्परी ये क्लीनर मिलता है बात करते हैं इसके और सीलेंडर उश digitally मिलता है जो की काफी बढ़िया और मजबूत टेक्टर माना जाता है इस स्रेणी में 15 HP की स्रेणी में रेडिटर की बात करते हैं इसमें आपको जो रेडिटर है काफी बड़ा सारा रेडिटर दिया है जिससे के आगे से प्रयाप मात्रा में हवा जाती है और इंजन जो है बैटर कूलेंट की सिस्टम के साथ में work करता है और यसमें आपको पंकडियां जो है वो आपको heavy duty मिल जाती है लंबे समय तक चलती है उसके बाद में हम इसकी diesel tanky की बात करें तो इसमें आपको 18 लिटर की diesel tanky आपको company की तरफ से मिल झाती है तो शान्दा टेक्टर आपको मिले वाला है किसान भाईयों हम बात करते हैं इसके हम बात करते हैं इसके लीजल फिल्टर भी आपको सिंगल मिलता है जो की बॉस कोगा है फिर हम बात करते हैं इसके और फीचरों की तो आप बने रही है वीडियो में आप इसका आगे का लुक देख सकते हैं आगे इसमें आपको हैवी डूटी कंपनी फीटेड 65 से 70 कजी का आपको इसमें बंफर मिलता है जो काफी भारी है इस रेड़ी में और आगे की तरफ आपको इसमें दो हेलोजन हेडलाइट और स्वराज की बैजिंग मिल जाती है इस ट्रेक्टर में आपको जो अल्टीनेटर है वो आपको बारा वोल्ट है और आपको 25 अंपियर का अल्टीनेटर मिलता है बात करते हैं इस ट्रेक्टर के इंजन ओइल फिल्टर की तो आपको इसमें engine oil filter यहाँ पर दिया है, यहाँ पर position दी हुई है, आपको इसमें छोटी सी self starter motor मिलती है, जो कि 12 volt और 1 kilowatt की आपको self starter motor है, वहीं इसके अगर हम बात करें hydraulic oil filter की, तो काफी बड़ा सारा आपको इसमें hydraulic oil filter मिलता है, मैंने किसी भी regulator में इतना बड़ा hydraulic oil filter नहीं देखा है, यह इकलोता ऐसा टेक्टर है, जिसमें इतना बड़ा और इतनी छोटी HP के टेक्टर में आपको इतना बड़ा hydraulic oil filter मिल रहा है, जिससे इसकी filtration है वो काफी जबरदस्त हो जाती है इसमें आपको जो front axle है वो आपको heavy duty मिलता है काफी बारी है और लंबे समय तक चलने वाला है better noises के लिए आपको इसमें silencer दिया है और इसमें आपको guard जाली लगा के दिये company ने जिससे कि आपका हाथ है वो नहीं जले brake की अगर हम इसमें बात करते हैं तो इसमें आपको dry disc brake मिलते हैं और push pedal के साथ में मिलते हैं तो इसमें आप देख रहे हैं lock दिया हुआ है hand brake तो ये इसमें hand brake आपको मिल जाता है ड्रांस्पूर्ट लौक की आगर हम बात करें तो ट्रांस्पूर्ट लौक क इन यहां पर प्रवाइड कराके दिया है दीश्री और पीश्रीक की सेटिंग आप यह Meer से राइड़ शाइडस करेंगे तो इसमें आपको है रिवर्स का दिया हुआ हाइब हाई का दिया हुआ है low का दिया हुआ है और न्यूटल का दिया हुआ है तो यह अपीट्फूम आप देख रहे हैं काफी शांदार है और आप जब के देखते हैं इसकाitures का अर्डियों बिस constitu कर द हैести यह आपको कितने घंटे चला है वो बताएगा आर्पियम यहां पर शो करेगा टंप्रेचर यहां पर बताएगा और फ्यूल कितना है वो यहां पर बताएगा और इस्टारिंग आप देख सकते हैं छोटी सी स्टारिंग है जिसमें बीच में आपको स्वराज की ब्रांडिंग मिल जाती है, होरन की पोजिशन आपको यहाँ पे मिल जाती है और इसमें आपको पैसेंजर ग्रीव हैंडल नहीं मिलता है इस टेक्टर में यह टेक्टर शांदा टेक्टर आता है अगर हम इसके वील बेस की बात करें तो इसका जो वील बेस है वो 1490 mm का वील बेस है जो काफी बढ़िया और अच्छा है वहीं हम इसके ग्राउंड क्लेरेंस की बात करें तो इसका जो ग्राउंड क्लेरेंस है 260 mm का इसका ग्राउंड क्लेरेंस मिल जाता है आप देख रहे हैं यह धरातल से काफी उचा टेक्टर है तो आपको 260 mm का इसमें ग्राउंड क्लेरेंस मिल रहा है जो काफी बढ़िया माना जाता है तो यह सांदाट एक्टर मिल रहा है इसकी जो कीमत है 3,61,000 रुपे इसकी कीमत है राजिस्थान के अंदर आपके एरिये में कुछ अलग कीमत हो सकती है हम उमीद करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी उससे पहले मैं आपको इसका व्यू दिखा देता हूँ पीछे का और साइड का व्यू दिखा देता हूँ आप देख सकते हैं ये इसकी बैजिंग है स्वराज 717 की इसमें बैजिंग है राइट साइड में आगे का लुक आप देख सकते हैं बंफर इसमें काफी हैवी है और आप साइड में लेफ साइड में भी आप देख सकते हैं राइट साइड में भी तो ये टेक्टर आपको शांदार लुक के साथ में शानदार फीचरों के साथ में मिलने वाला है तो उमीद करते हैं किसान बायों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा मैं मिलता हूँ किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए आपके दोस्त अज़ेत को दीजिए इजाज़त जै जावान जै किसान जै हिंदुस्तान